वाहे गुर्जी का खाल सा वाहे गुर्जी की फते सब तो पहला आप जीदा सब नू आप जीदा जीदा जीआ यानू साड़ा पहला लेक्चर आज दा जड़ा ओए है के वाट इस रिलिजन एंड रेलिवेंस ओफ रिलिजन धरम है की जो कुछ असी धरम नू समझ रहे हैं आज तक की योई धरम है या धरम कुछ हो रहा है असी उस बारे आज विचारां करनी आने सर्वत्तम मनुख दी सिर्जना हर धरम दा मनोर्थ रहा है और धरम दे बिना सदाचार या वैल्यू सिस्टम जीदिया है एक आईडियल मैन या एक आईडियल मनुख दर्शक मनुख के ओज़ा होना चाहिदा है के ओज़ा नहीं होना चाहिदा उन्हों की करना चाहिदा है की नहीं करना चाहिदा इना सारियां गल्ला दे ज़े जवाब ने ओस अनु धरम तो जाने बिना नहीं पता लगनगे नैतिकता अते संसकार ज़े ने ओ मनुख दी मनुख दी महतव पूर्ण पचान चिन ने अडेंटिटी है ओ राजे दा लोकां प्रती मनुख दा मनुख प्रती मनुख दा ओरत प्रती ओरत दा मनुख प्रती की फर्ज ने की अधिकार ने इस अनु धरम ने दसने धरम मनुख दी जिंदगी नो इस तरह पर भावत करदा है जे में सूरज जड़ा ए रुत्ता नु करदा है पर आज जदों सी किमी सेंच्री दे विच इत्थे खड़े हो के धरम दी गाल कार रहे हैं और आज दी दशा अगर सी ग्राउंड रियालिटी देखिये थे आज दुनिया दे विच विश्व विच की हो रहा है कि सारे संसार विच मनुख जड़ा है दुखां विच इकलेशां विच पीड़ा विच विचर रहे है दुनिया विच किसे भी मैं हर वा रहे थे गाल कहना कि दुनिया दे किसे भी मजभ दे विच किसे भी धरम दे विच वाइलेंस दी कोई गाल नहीं है तक की कारन है आज दुनिया वेच जितनी वइलैंस हो रही है, जितना जड़ा अंड्रेस्ट है, एक की औरन है के धरम देना आते, मजबा देना आते ही हो रही है。 आफ्टराल इदे पिछे कारण की ने कि अपा एप महसूस नहीं कर दे के इदे पिछे कारण नहीं है कि शायद धरम नू असी समझ नहीं सके आज वेस्ट विच भी बड़ा चिंतन हो रहा है यूरोपियन कंट्रीज भी चिंता हो रही है ओ भी बड़े वड़े वड़े विदवान यूरोप दे वेचे कठे होके चिंतन कर रहे ने कि जड़ी वाइलेंस है इन दी नेम ऑफ गाड एक क्यों हो रही है इस बारे असी आज जड़ी है वार वार गाल करनी है कि जड़ा मनुख है ए देवता भी बान सकता है और मनुख दानव भी बान सकता है एक आल जड़ी बड़ी ब nutr Państwo आफसूस जनक है ओ कि अन्दे ना कि काफ़ला काफ़ला लुटे आ गया एदा बोता अफसूस नहीं है अफसोस वड़ा है कि जिड़े लुटे होई लोग ना है जिड़े असी बैठे हैं थे सानुए भी नहीं पता लग रहा कि असी कितना का लुटे जा चुके हैं एक इतना वड़ा मसला है अपना घरां विच देख लिए बच्चे जिड़े ने ओ अपने माबाप दे किनेक ओनेस्ट ने माबाप नाल डियार नाट ओबिंग दियर पेरेंट्स अपने माबाप दियो जिड़ी है ओ देख रेख भी नहीं कार पारे कर रहे ता एक बड़ी ही खुबसूरत लाइन गुर्बानी दी कि वो है कि बाहर दिसे चानना दिल अंध्यारी रात कि सब कुछ चानना दिख रहा है लेकिन जदों तुसी दिलान वेखो गए उत्थे अंध्यरा ही अंध्यरा है तो मुम्मद इकबाल ने इस गुर्बानी दी लाइन तो 200 साल बाद या 300 साल बाद कमाल दा एक उस शेर रिख्या सी कि इस दोरे तरक्की के अंदाद निराले हैं जहनों में अंध्यरे हैं सडकों पे उजाले हैं इस तरह दी कुछ गल आसी आज देख रहे हैं मैं जदों धरम दी गल करन जा रहे हैं ते इस तो बाद जदों डक्टर साब आके थे गल करन गे ता एक गल जड़ी मैं मैंनो बड़ी खूबसूरत लग दी है जिसनों बेस बना के इड़क्ट साब ने गल करनी हैं वह एके जो गुर्णानक साब ने जब जी सहब देविच धरम दी परभाशा दे दे देती हैं जैसी उसनों ही थोड़ा जा समझ लई ते मै समझ सक्कागे ज़दो हो का देन के धोल दर्म डिया का पूठ संतोग था परके जिनसूत के मित सी ना कि इस धर्ती नों दलर ने चके या बैम ने चके गुर्णानक साब कह रहा है जाल दया वीच को पेदा हुए जदनाल कॉंपेश्य नए और कॉंटेंटमेंट है जिदे कंपेशन और कुंटेंटमेंट ने नहीं है और ओ अपने अपनों कवे के मैं धर्मी यां तो मैं नों लगदा है कि ओ दूसरे नों मूरख बना रहे है एक बड़े कवी ने एक बड़ी खूबसूरत गाल लिखी सी ओ कहने दा है कि तुसी सुने नहीं सारे जमाने नों पता है कि दरती दे यहाँ, जिड़ा बलत ऑो लापता है, इससली दरती डोल रही है, कि जो नो दरम खत्म हो गया है, दरती दे विच्छों या इस यूनिवर्स इच्छों और जो वाइलेंस जो अन्रेस्ट हो रहे है शायद ए इससे लिए हो रहे है कमाल है कि असी खाना खानने आ मूँ ताल जदो अंदर जान दा हो खून बंदा है तेक विद्वान ने कहा सी के धरम नू इसरफ मूच ना रखो इसन लाई ये इजेड़ी लाइय़ येको खावे जेको भुच' Republic units येड़ा इनू खावेगा और जड़ा भुचेगा इसनू पचावेगा फिर ओ येषनू पासक दाया तो ए जड़ा दरम दी गाला सी करनी है दरम दा रस्ता या ज़रम दा जड़ा मारग है इम आर만 जानन नाल नहीं इसनों चलन नाल जड़ा एत्या हुएगा आज दा साधा ए जड़ा लेक्चर डाक्टर हर बजन सिंग जी पंजाबी इनिवस्टीतों हैं ए लेक्चर करनगे देरा दून दे विच डाक्टर साब डिरेक्टर ने शिरी गुरु गुर्ण सहीब दा नियुक्त जड़ा ओ उस दे उत्ते काम कर रहे ने ग्यानी हजारा सिंग जी गुरु गुर्ण सहीब कोश्ट ओ री एडिट कर रहे ने बड़े गुर्बानी दे ग्याता ने डाक्टर बलबीर सिंग सहत के इंदर है देरा दून जित थे डिरेक्टर ने उस सेंटर दे और उत्ते बड़े सालां तो यह उत्ते काम कर रहे ने गुरु गर्ण सहीब थे वियाकरन दे गुर्मत दे गुर्बानी दे मैं डाक्टर नुबेंती करांगा कि आज दे इस विशे बारे कि धरम किये है और धरम दी रेलिवेंस किये है उस बारे गाल कर आओ जी डाक्टर परम सतकार यो बहुती बुद्धिमान तरम दे ग्याता अते मेरे बहुत परम प्यारे सदार हरिंदर पाल सिंग जी चेर्मेन गुर्मत कॉल्ज अते आज दा दिड़ा ए अकादमिक सम्वाद है इस विश पाग लैनवास से आए परम विवेकी शुरुता जन जी प्यारति सतकार सेथ बलाई फतिदा आप जी ने जवाब देना वाहिर जी का खालसा वाहिर जी की बड़िए सरदार हरिंदर पाल सिंग जी एक चंगे संगठन करता ता है इने इंस्टिटिउशन सथापत करना उसनों आर्गिनाइजट रखना और पूरी डिवोशन आल उस मिशन अग्गे वदावना एक उनता नदा है इनना कुल ए बड़ा विवेक है कि केड़ी चीजनों किते रखना है हर वार सेशन दी अरंबता जिडिया है वो ए लेक्चर जिड़ा तरमदा है इदे तूं कर देने तांके जिड़ा शिरोता आया है वो वक्ष वक्ष तारमिक मानता मानता हूँ आए हो सकते ने एथे जो आया है वो सिर्फ गुर्दवारे दी संकत नहीं है वो तरमदा जिगे ऐसी है इस करके शुरूवेची उसनों पता लग जावे कि इथे तरमदी वास्च्विक्ता पड़ाई जानी है कोई पंथक एजेंडा नहीं है इथे तरम पड़ाया जाना है ओ तरम जेसदा सबंद किसे पंथक संकीर्ण ता नाल नहीं है गुरू गर्ण साहब जेस तरमनों प्रतिपाधित कर देने उस तरमनों कोई पंथ कहे के यह सिर्फ मेरा है यह उचित नहीं कोई पंथ इस मिशन दी सिवाविच नहीं हो सकते पर इस दा मालक नहीं हो सकता क्योंकि ओ तरमन दा मालक नहीं बन सकता तरमन दा मालक करतार है क्योंकि करतार तरमन दा मालक है इस करके तरम ते किसे दा कबजा नहीं हो सकता यह सारी स्रिष्टी दा है गुरू गर्ण साहब दे दा तरम है यह सिर्फ सारे मनुखा दा नहीं है यह सारी लाइफ दा यह सारी क्रिएशन दा तरम है इस करके गुरु जी ने किया कि प्रमेशर दी स्रिष्टी तर्म उत्तेटी की होई है जनों तर्मनु प्रिभाशत कीता सदार साब जी ने सदार हरिंदर पाल सिंगोरा ने जप बानी दी पंक्ती आप जीनों शरवन करा की दस्या है कि तावल तर्म दया का पूत संतोख था प्रख्या जिनसूट तर्म वाई गुरु जीता वो हुकम है वो आडर है जिसदे अधीन सारी प्रकिर्टी चल रही है सारी क्रियेशन चल रही है तर्म ओ है असी सदार्न शब्दा में चे जिस तरह अंग्रेजी दा शब्द रिलिजन है असी उन्हा अर्था में ची तर्म समझ लें देहां के किसे खास प्रकार दियां जिडियां पूजा वाने पूजा विदियां ने राबदी उपाशना है एक राबदा विशेश सवरूप है एक खास किसम दा एक कौमियत वाला विदी विधान है उस सारे विच बज के रहना एक उदा यूनिफाइड जिड़ा सवरूप है असी सोच दियां कि ए तर्म है इस रूप चसी कहने यह सिख तर्म है ए हिंदू तर्म है ए इसलाम है ए इसाई तर्म है यहुदी तर्म है इत्यातिक ए तर्म थी एक आसी सोचिये कि साड़ा जिड़ा सधार्न चिंतन है वो तर्मुते इंपोज कीता हुया मैं कमांगा इसनों हाकीकतन तर्म ए नहीं ए सानू गुरुवानी ने दस्या है जाप वानी दी एक वजडी लास्ट विचे पांज खांड हानू ना पंज खंडा में पहला खांड है तर्मशाल इतरती तर्मशाल है क्यों तर्मशाल है क्योंके इस विचे तर्म ने और्डर ने डिसिप्लिन ने एदेचे निवास कर लिया है वाई गुरु जी दे रूपिच वाई गुरु ते होकम इको क्यों हो जान्दे ने होकम ही वाई गुरु हो जंद है तो वाई गुरु हो क्योंके उस विचे एक सतायतव है तेणा पंग नी हो सकता है होकम एक सतायतव है जा सतायतव देन वाली सता है जो किसे चीज नो डिस आडर नहीं हो देंदी गुरु जी ने क्या के देख ए तरमिशाला क्यों है क्योंकि एक डिसिप्लिन में चलन वालियां चीज़ां वाई गुरु जी ने बढ़ायां राती रुती थित्ती वार पवन पानी अगनी पाताल ते स्विच तरती थाप रखी तरमसाल परकिर्ती नो नेयंबद चलाऊना ओडर वेच चलाऊना हार चीज नो अनुशासन वेच रखना एदेवास से वाई गुरु जीदा जेड़ा हुकम होया है ओ तरम है इस करके तरम केवल रचना तक नहीं है रचना तो पहला सी तो रचना खतम हो जागी तहां भी रहेगा किसे तरम अधीन ही क्रियेशन होई है ओ तरम वाई गुरु जीदेविच समाया सी ओदे चो सफुटित होया पर किर्थी बनगी उस तरम ने ए रूपतार्न कर लिया जदो ओ समेटेगा ओ तरम फिर ओदे विच्ची जाके विलीन हो जाएगा इसकर कि तरमता एक अनादी चीज़ है जिदा कोई आद अंत नहीं है या एक ये कि असी आद तरमता नहीं पा सकते क्योंकि युगां युगां तो है ज़रों कालनी सी तदोमी सी ओवी एक तरम सी के काल नहीं है संकोचिया होया तरमता है संकोचिया होया है जग्त बनिया तरमता विस्तार हो गया फैला हो गया चारे पासे आर्डर चारे पासे अनुशासन पसर गया उस अनुशासन दे विच जदों जीव विच्रन करदा है वह वाई गुरुजी दे हुकम दे अनुशारी हुंदा है जदों उलंगन करदा यतन करदा है उस वेले डिस आर्डर फैल दा है बद अमनी फैल दी है अशांती फैल दी है तो तर्म ओ चीज है जेड़ी हार चीज नूँ आर्डर विच चला रही है दया दा पुत्तर क्यों है जदों मैं स्वार्थ वेच हो जा मांगा सिर्फ अपना पड़ा सोचांगा ता मेरे मान के दया नहीं पैदा हो सकती है उस वेले मैं अशांती अस्थायताव बिस आर्डर दा समर्थक ही नहीं बलके ओर नूँ परसारिद कर रहे हैं यह दा तर्मदी विरुद्ध है क्योंके जदों मेरे स्वार्थ है मैं दुझे दे हाक नू एंक्रोच करांगा दुझे दे हाक मारंदा यतना करांगा दुझे दे हाक मारंगा ते किते ना किते ते आज नहीं कदे ना कदे ते रियक्ट करेगा जो लोग इतना इतना तानिक अत्तर करी बैठे ने बाबा नानक जी ने ए सथिती एमनबार चवेखी सी ताहुना लिखिया जिन सिर सोहनी पटियां मांगी पाए संधूर से सिर काती मुन्नियन गल्व चयावें तूर मेला अंदर हो दिया उन बैन न मिले हदूर उन अंदर से है कि में गरी छोहारे खांदियां मानन सेज़डियां क्या रंगर लिया चन लोग काना पैसा लुटेया सी मौज मस्ती चल रही सी वाई गुरू जी ने जम कर मुगल चड़ाया यह नहीं के बाबर आ गया बाबर ने पेज जिता वाई गुरू जी ने यम बना के पेज जिता किस वास से के जिना लोका ने स्वार्थ विच आ के परज़ादा खून पीता है उन जाके तुसी उनना दू लुटो उनना पता लगे कि जो कम उनना ने कुदया वारा कीता सी और एक आर्ण और कुदया उनना दे वर्त गई ए डिस आर्डर क्यों है यह स्वार्थ कार्ण है यह दया पावनी सी अंदर यह नी सी कि मैं रहना है ता इसने भी रहना है मैं सोच लिया कि नहीं मैं रहना है इदे रेंडी की लोड़ है तो गुरु साथ सचे पात्षा महराज केंदेने तर्म ओ चीज है पहला ते असी एदा अर्थ जेडा रिलिजन ते बहुती शंकिर्म जा अर्थ तर्म दासी कर देया तर्म एक बिल्लकुल अलग चीज है तर्म ओसी कहने है ओ चीज जेडी मनुख दे तार्ण योग है ये सधार्ण अर्थ है इससे पिछे तर्म ओ है जिसने तार्ण कीता हुया है मैं तर्म में चे जम्या हां तर्म में चे मरना है तर्म में चे विच्रन करांगा ते जनम मरन दो में समर जानगे तर्म दा उलंगन करंदा यतन करांगा उलंगते नहीं सकांगा क्योंकि जिथे जिथे उलंगांगा एकर करे सो एकर पाए जित्ते जित्ते उलंगन करांगा उत्ते सजा मिलेगी नालना प्रंटु की है उस उलंगन दे यतन विच मैं आप अशांत रवांगा ते दुज्यानों अशांत करांगा दुज्यान दा तर्म भी डिस्टर्ब करांगा जे मैं तर्म विच विचरन जान दा है अनों शासन विच सारा जीवन बितावांगा ता उस विच की है कि आप शांत रवांगा एक सुख़द शांत में स्वाज समाज सिर्जिन विच मेरा कुछ योगदान हो लेगा तर्म नों असी ए चीज ना समझ लगे कि जिमें असी सदार्न पाशाज कहता है इस एक तर्म है उस तर्म नो उदी प्रोजेक्शन गुरु गंच साविच नहीं है गुरु गंच साव जी ने जेड़ा तर्म देता है वो सारी मानवता दा यह नहीं वो सारी लाइफ दा है असी आम आम पाशा वेचे बंदेनु कहने आ नाम जप उन्य गुरुगरण साब कहने कि हाँ बंदेनु नाम ते जपना चाहिए उन्य नाम सारी कुदृत जप रही है हर जीव जन्तू जप रही है नाम में जब कुछ जम्या है नाम में सब कुछ पैदा होया है ते नाम वेची रहना है ते नाम ची मरना है नाम तो बार बंदा नहीं जा सकता बंदे ने ते सिर्फ आपने अंदर चाती मार के उस स्थान तक पहुँचना है जित्ते जा के उसनों ए पता चले के मैं नाम वेच रह रहा हुआ अजे की है ओ अंदर उत्रदा नहीं ते उसनू ए ऐसास नहीं हो रहे है कि मैं नाम बेच रहे रहे हैं नाम जपनना कुछ नहीं है मुझ तो वाईगरू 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 जन्नमर जी कह लिए कि नाम जप प्यात्रड़ है एh नाम ते महराज केहने हर घड हट भी toon toon करें हट भी लगया होया है तो भी टक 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 करी आ प्रड भी नाम परिया जेए करी नुग शायद एचेतन्ता नहीं है कि मेरे अंदर नाम है जेड़ा टक टक कर लिया है इसे तरह जदो मेरी बुद्धी जड़ब हो जाएगी जदो मेरी आत्मा जड़ब हो जाएगी तो मेरे अंदर जेड़ी टक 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 नाम दी चल लिया है ओधे नाल मेरी कोई सांज नहीं बनेंगी यह नहीं कि मैं नाम तो बार हो जमागा एसे तरह मनोख होकम तो बार नहीं हो सकता ते एसे तरह मनोख तर्म तो बार नहीं हो सकता छाला बहुत मारदा है तर्म दी सेवा छाला मारदा जड़िया तर्म वाल यह हुं दियाने और हुने किसे दा स्वाल ची कि तार्मे की यात्रा मां ते लोग जंदे हैं आसी नगर कीटन कर दे हैं यह की हो जा तर्मे यह ता तर्म ची कोई योगदन है मैं नो ए लगया कि जेरी चीज भी दूज़े मनुख नू तंग कर दी है वो तर्म नी हो सकता तर्म वू है जो Life नू सुख़््ड करना मला हुए मेरे नूंए ते मेरे तो ज्2 आना हुए मेरे गवांडी तर्म वू चीज है उसनू एइसास हो हुए मेरे केड़ में तर्मी नी हो जेडियां अंदर दियां वैल्यूज हन उन्हानु असी ए मन बैठेयां के तर्मनाल एदा कोई वास्ता नहीं है उन्हानु तोर लिया है इसकर के की है के खुली दारी रखे पांजिक आर पैन के वी रिश्यत लेंट मेंनों कोई प्रिशानी नहीं क्योंकि मैंनों लग दैनी के ए अतरम है ए अजी अचेतन हो चुके अतरम प्रती ए मन लेना चाहिए जदो मनोख तरम प्रती अचेतन हो ज़न्द है तदू मनोख जेड़ा है ओ अतर्म नू तर्म समझ जाए ते तर्म नू अतर्म समझ जाए नगर कीरतन कड के हजारां लोकानू परेशान करना तर्म बन जाएगा या तीर्थ यात्रामा कर देया आम मुसाफर नू परेशान करना ये तर्म बन जाएगा ते जेड़े सद्गुन ने उन अनु बंदा समझाए ना की जिमिया तर्मुन दा है के ना नु तारन करने कोई लोड ने गुरुगंचा महराज जी दी बानी जड़ी है एस अनु सिख्या दिन दी है के तर्महन सद्गुन जेड़े बंदे ने तारन करने ने जे ओ दुर्गुन तारन करदा है ता ओ ना आप शांत हो सकदा है ना समाज नू देश नू मनुखता नू ओ कोई सथायतव देन लेई योगदान आपना पा सकदा है कि सथाय पा सब्सक्राजुन तर्म है अनुशासन विच रहना अनुशासन दा पार्लन करना एक डुस्प्लिंड इन्सान बंदना जे सकोल गुर्बानी विच नितनिया पंग्तियां तर्मनाल आयने वो बहुत यह करकि आयने उन दिन सात संतो धया इत्याद काए ने सात संतोख दयात अर्मे कठे वार वार जिने बरते गए लिए बहुत सारियां पंक्तियां हैं जाब तब संजम तर्मना कमाया एसे तरही नानक गुर संतोख रुख तर्म फुल फल ग्यान इह जियां पंक्तियां ने जितकार्ज सात संतोख दयात अर्म है यह भी पंक्ती आई है, सो कैन तो पाव ए है, सद संतोख दयातर्म सच ए अपने ग्रे पीतर वार है, सद संतोख दयातर्म शिंगार बनामों, सद गुनादे नाल तर्म शब्द जिड़ा है, इसनों सबंदित कीता है, असे इसनों कौमियत नाल जोड़ते हैं, ए त्यान, ए वड़ा अंतर है, कौमियत तर्म नहीं है, साड़े जड़े बड़े बज़ुर्ग सन, उनना ने प्रान यासी ग्रंट्वी देख लिए भी सिख तर्म नहीं किया, सिख नू तर्मी बंदा ते किया, गुरुनानक साब नू तर्म दे पर सार कर नू आजे ते किया, उनना दी आर्गेनाइजेशन नू तर्म नहीं किया, क्योंकि उनने तर्म संकीरन हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, संकुचित हो जाएगा, उनना किया, नहीं, महराज जी दे जेड़े सेवक ने साइव शीरी गुरुनानक देव, ते होर नौ पार्शन्या, ते जेड़े हुन गुरु गर्ण साब जी दे लड़ लगे ने, उनना दी आर्गेनाईजेशन पंथ है तर्म नहीं, यह त्यान रखन मली बात है, क्योंकि आज दी पाशाच मैं गरंथां विच जिड़े गरंथने हो थे सिख तर्मी लिखांगे सी, यह तर्म नहीं बहुत छोटे अर्थ नहीं, बलकि उसनों विगार देने तर्म नहीं, जो मैं सिक तर्म कहुआ है, इसाई तर्म कहुआ है, गुरु जी ने क्या नहीं, यह तर्म नहीं है, यह पंथ नहीं है, पंथ है पैथ, रस्ता, पत, अंग्रेजी जी जी पत, अंग्र सवरी यह मार्ग है किस पासे दा मार्ग है तर्म दा मार्ग है संत का मार्ग तर्म की पौड़ी को डपागी जाए तर्म तक पहुंचना संत दा यह रस्त है ए ज़ीना पंथ है यह मनोख्णू तर्म तक लिजाँता है वाक्षवाक्षपंथ ने एक तर्म बल जाइए तर्म एक है पंथ अनेक ने, रस्ते अनेका ने, कि ते शरीयत दा रस्ता है, इसलाम दी शरीयत दा, कि ते यहुदी शरीयत दा है, कि ते इसाई शरीयत दा है, कि ते साड़ा नाम मार गया विच, कि ते वैदिक याग कर्म जेड़े ने वो रस्ता है, यह ते अलग अलग रस्ते ने, मेरी प्रावलम किथे है कि मैं मैं मनोख़ी तौरते का लखा रहे है मैं समझ लिया है कि जेड़ा मेरा पंथ है इस तर्म इस करके मैंनू लग दाए दूज्ये लोग सारे अतार्मिक ने मैंनू हिंदू दी पूजा पाठ ओ अतार्मिक लग दिया इसलाम दिया तर्मिक लग दिये क्योंके मैं तर्म समझ लिया है शिखी दी पूजा पाठ जे मैं इसनू रस्ता ही समझ दा मार्गी समझ दा पंथी समझ दा फिर मैंनू ए नहीं लग दा फिर मैंनू लग दा कि नहीं ए दा अपना रस्ता है अब मैंनू कई बिच्छी वीरेक मिले आ ओ भी ड्राइव करके गड़ी ले आया रकाब गंज ते मैं अपना ही रूटे जड़ा है दरू आई एस बीटी बना वो खेंदा है मैं ते तौला कुआ बना वो खेंदा है गए तेसी दो में रकाब गंज ओ होर रसे तुम आये उनना क्या ए बड़ा सुखैन है मैं क्या मैंनू आ सुखैन लगदा है क्योंकि मैंनू याद है दुझे पास से मैं पठके जाना तो लक्ष्णा एक कोई सीरकाब गंज पहुंचना तो मेरे ओदेच वेहर पाव कादा हुए अपनी रात हो जिड़ा उन्हों ठीक लगदा सी उत्व चला गया मैं दुझे रात हो चला गया जाना ते उत्वी सी एक चीज बेंटी कर देवा जे रब तक पुझन दी बात करिये ते साड़े च पेदपाव हो सकत है क्योंकि आसी इतने अतार में कहां किसी रबदा सुरूपी विगार दिता है किसे ने उसनों बहिष्ट वेचे कैद करता है किसे ने सुर्ग च फरके बठाता है किसे ने उसनों किसे नाम वेचे कैद कर दिता है किसे दुझे ने दुझे नाम चे कैद करता है बन ते रबनू, सब तो वद बद्या होया ते कैदी बनेया मनुख दा जिड़ा है, ओ रब्य है, महापुर्ख रबनू सुतंतर करनवा से संसार चाहे, संतर तर्मदस के, तर्मदी गाल दसिये ते रबनू अजाद कराईये, साधी मुक्ती ते दुजी गल है, मैंनू लगजा पहला ते मुक्ती जड़ी है, महापुर्खाने और अब दी करवाई, कीमे में गलता, सूर्जवल पानी चरांदेशी, रब सूर्ज नू बनाता, उस दिशा तो कैद करवा के, क्या नहीं, पच्छम बल लगए, उल्टे पासे भी ते आनमार ला, उत्थे भी हो, जेडे सू आए, तो का शाया सी, ओते पच्छम में च भी है, फिर मेरे प्रामुसमान ने किया, कि पच्छम अलो मुकामा, ओते अल्ला दे मुकाम तो ही पहुंच क्यों ना किया, इत्थे किते कैद किता ही, कावेच, इतन ते तिरे दिल में चैए, ओत्थे कैद करना, जित्थे बैठा हो ते वेखदा नहीं, जित़्े कायद नहीं हो सकदा हो ते तू बन के रखना चाहुं ते बज्या रहे ताके सिखान दे करना जावड़े सिख कहन दै कुर द्वारे चे नू कैद करना मा द्वारे पूरी फैंसिंग लाके कोई दूज्य दे करना जावड़े मेरात नू प्रशाद पानी शकन राब मुसलमान दे करना जा हिंदू दे करना चला जा जितना रब कैद है उतना बंदा नहीं है इससे करके कबीर साथ नों कहना प्यावी लोगन राम खिलोना जाना खिलोना है बंदे दे हत्था आदा कि ते अल्ला बना के उन्हों के तु बस दुजा नाम तेरा नहीं हो सकता जिड़ा मैं ते तेरा नाम है किसे ने कायता तू सिर्फ भाईगरू हो सकते हैं किसे ने कहता तू सिर्फ राम हो सकते हैं यह रब्दा हुकम मनने नहीं कि रब्दे हुकम चलाओना है ज़रा अपनी स्थिति सोचिये थी क्या रब तो प्रेर ना ले रहे हैं कि उसनु पर भावित कर रहे हैं तैनु जो हैं और नहीं रहन देना साद्धा तर्म जेड़ा अजे तक सी समझा है वो एक पलीद तर्म है जेड़ा रब नु पलीद करते है जेड़ा परमात्मा नु पलीद करते है गुरु महराय सचे पाथशा ने जाब साहब बेचुनू अनाम ही कह दिता है कि कोई ना ते ना ना ही रखिये चंगा ते हो ये इतने सारे नाम लेले के लेले क्यों ना क्या कितने को गणामा ताव सर्ब नाम कथा कवन कर्म नाम बरनत समत जितने को अकल चोना आ रहे हैं लिख रहे हैं तेरे नाम कोई ब्यान कर सकता है तेरे कवन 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 कह कह कहमा तू साहब गुनी नहीं दाना तेरे किनने को नाम रखांगा मैं मेरे जितनी बुद्धी नहीं है जितने तेरे नाम कल्पित कीते जासे देने हो सकते ने तो उन्हा क्या पाई ओ परमेश्ट जड़ा है ओ ते अनाम ही है एक एक्स्ट्रीम है रबदी पुईत्रता नो बचाओन दी के कोई नाम ही नहीं तेरा क्योंकि तेरे सारे नाम है तो जेड़े महापुर्ष ने एता तुसी ते आनल देखो हजर्त ममसाब आए लोकाने तेनसो सथ मूर्तियां बढ़ना हुई है आए नूँ खुश करो आए नूँ खुश करो आए नूँ खुश करो उन्हा क्यों मूर्तियां जिकानू कैद कर दे अबराहम आए सन उस समय मूर्तियां जे रब कैद सी उन्हाने उस कैद तों अजाद करवाऊन वासे उन्हानों देश चड़ के फलस्तीन आउना प्या आपना देश चड़ जलावतनी पोगी ते यहुदियां नू पता ने कितने हजारा साल जलावतनी ते गुलामी दे कटने पहेने किस कार्ण क्योंके अबराहम ने ए यतन कीता सी कि रब नू मूर्तियां विचों ते इस मंदर विचों अजाद करवाता जाए फिर की उन्दा है महापुर्ख अजाद करवा कि जमते ने बंदा फिर ओना दा चेला बन के उनुफर के फिर बठा लेंदा कि तूं किसे जाएंगा पाई उन्ना तो बाचिगें चल साड़े तो बचन दा रसा कट जे गुरु महराज सचे पारशाद शिरी हजूर आए रबनु मंदर तो अजाद करवाया रबनु तीर तो अजाद करवाया रबनु मक्के तो अजाद करवाया ते किया सर्ब जोद तेरी पसर रहे जैन जैन देखा तैन न रहरे सारे पासे ते तू है तेरा ही ते सारा प्रकाश है ते साड़े सारे यतन क्या उस दा प्रकाश सारे पासे देखन वाले हन नहीं साड़े यतन वी हन कि ए साड़ी कौम दा रब रहे खुरांदा न रहे तर्म जिड़ा है गुरु जी ने पंथक संकीर्णता तो तर्म नू वक्ष कीता है ज़नो पर भाशा वे दिती गुरु अर्जन दे महराद जी ने सर्व तर्म है श्रेशट तर्म हरी को नाम जब निर्मल करूं एक से कौम दा तर्म नहीं है मनुख दा तर्म है परमात्मा दा नाम ले आजाए चंगे कम कीते जाना मक्का श्रीफ चाहिए कि आज शो बमला बाद्यों दोनो राए रोई सिद्धा नू समेरते ए उपदेश दिता के जगत विच जाके चंगे अचार दा परदर्शन करो लोका नू चंगे अचार बाले पास से लाओ शुब अमल बाले पास से लाओ ए चंगा तर्म है जे तुसी सिद्ध शप बैठे परवती कौन जगत को पुआर उतारा तर्म नू तुसी ये थे बन के रख लिया है जगत दे लोकानू तर्म कितों पता लगेगा उठे जाओ जगत विच जाओ तो महराजी ने किया कि शुब अमल ते रब दी याद रब दी याद क्यों तांके एचेता रहे कि मैं हर करम दा जवाब देना है हर अमल दा जवाब देना है रब दी लोड इस करके है सरकार दी लोड क्यों है तांके सरकार मेरे अमलानू चेक कर सकेते दुझे देनू भी ओ मेरे हक ना मारे ते मैं उदादा ना मारे ते सरकार ते स्वास्ते है एक अलवक्री है कि सरकार लुटेरी हो जाए शासक लुटेरे जड़े ने सी कि कदे दो प्रामान से चगड़ा हो जावे ते वो बैठ के साड़ा फैसला कर दे कि नहीं नियम अनुसार तर्म अनुसार अनुशासन मताबक ए जस्टिस है तर्मदी लोड जड़ी है मैंनों किसे ने स्वाल किता सी कि देख देख फते दा तर्मनाल की सबंद है दो प्राबलम बंदे दियां वडियां हन एक पोजन दिसमा से ते दूजी न्याए आज भी तुसी देख दियो भी सरकार जड़ी ये फ्री अनाज बंदी है क्योंकि ए उदा मुख तर्म है कि उदे राजदे में कोई पुखा नहीं सावना चाहिए दूजी चीज सरकार इसनी फोर्स रख दी है तांके उस दे लोकानाल कोई जोरा वर अन्याँ न कर सके लोकानो न्याँ देना ते लोकानियां पदार थक थोड़ा पूरियां करनियां चाहिए वो दूजे देश्टों ए सरकार दा मुख तरम है साइव श्री गुरु गोबिन से महराजी ने देग तेग फते दा निशाना दे के ए जड़ा तरम है मनुखता दा रूलर दा शासन दा ए द्रेड करवाया के जदों खालसा जिते जे शासन विच आवे जे शासन विच नामी होगे तामी खालसे दे जीवन दा लक्ष है संसा तों पोखमरी दूर करना ते दूजा की ए संसार विच जेस्टिस बहाली वास से वड़ी तो वड़ी कुर्बानी देन लिए त्यार रहना ए तरमकाल से नू गुरु महराय सच्चे पार्शा साइव श्री गुरु गोबिन सिंग जी ने जेड़ा एक बिलकुल एक सार कड के सानग दिट्था सी वो दे करके शी देग तेग फटेग तेग तेग पर मतलब यह नि कि तलवार है लाके ती दुज्जे नू ड्रा नू इन है अलवार दुज्जनू ड्रौण वास से नहीं है जेना निर्बल है तलवार नहीं चुकर सकता उस दे अंदर विश्वास जाग करन वासे कि जए तू पहली गलते एक तैनू अपने तर्मदी रखे आप करनी चाहिए ज़िए नहीं तै कटो-कट मैं हाँ तेरे तर्म नू कोई खत्रा नहीं, असी तलवार क्यों हो लगए, दूजेनु द्रॉन वासे, के तु अद रे वासे खत्रा ना बढ़ी, मेरे तर्म वासे खत्रा न बढ़ी, जदो के सी की एत तरम दी रख्यावासे से सारयां वेच विश्वास पेदा करणा मासे सी कि खालसा एक तार्मिक इंसान है जेड़ा जिस्ता सारा से ट्रगल दो चिज़ावासे मनुख्ता वेच नियाम भाल होए ते मनुख्ता देविच जड़े मनुख्ता दी बढ़ा कश्त है पुख्दा व वो खाल्चा दूर करने मेंच आपना कंटिविशन जीवन पर दिन दा रहेगा ए वचन बता है देख देख फतिश दिन सो मैं एप प्रार्थन कर रहे हैं सी आप चीनूं एक पंक्ति तुसी रोज पाइर दी हो मन्ने मागना चल्ले पंक्त अगली पंक्ति की ये मन्ने तर्म सित्थी सन बंद मन्ने मागना चल्ले पंथ पंथ फिर ओ आ गया है एक तार्मिक कौम मन्नन वाला मनुक पंथ नू नहीं मन्न दा है जेड़ा रबदी होंद नू मन्न दा है ओ पंथ वाले रस्टेते नहीं चल्ल दा एक बड़ा का क्रांति कारी विचार है इस ती प्रोजेक्शन वेच प्राबलम भी बड़ी है क्योंकि इसनों सुनना बड़ा आखा है कौमी अंकार्जड है इसनों सुनने जिनता कि मैं अपनी कौम वाले रस्टेत नहीं चलांगा पंथ सदा मतलब कौम हो गया कि तार्मिक समुदाय हो गया सिखी दे रस्टेत नहीं चलांगा मैं हाँ गुरु महराज गुरु नानक देव जी कहन दे के नहीं क्योंकि तेरा तर्मना सबन्द जुड़ गया है अगे की यह मनने तर्म सेती तर्मना रिष्टा पैदा हुंदा है कौमियत नाल टुट दे कौमियत नालो रिष्टा नहीं तुट दा है कौमियत दी जड़ी संकीर नता है उससे नालो रिष्टा तुट जन दा है केड़ा जड़ा रब्द नानु मन दा है ओ फिर ओदे सामने ए नी के एक सिख किसे मुस्लमान ते जाती करे या किसे हिंदू ते जाती करे तो सिख दा प पुरे उसने वेखने तर्म किदर है यह मुस्लमान सचा है जाए सिक्ष सचा है जे वो मुस्लमान है तब पीर बदरुदीन बुदुशाद रूपिच वो कहेगा औरंग जेवदा इसलाम जिड़ा है यह ठीक नहीं गुरु गोवन से माराज दरस्ता ठीक है यह तर्म एक कौम तो उच्चे उठके तर्मदी गल करनी पंथक संकीरंता चड़के तर्म वेखना जिसने एक कर्म कीता है ओ तर्मिक इंसान है ओ इनसान जेड़ा है एक आईडियल मनोख है उसनों रब्देनाच विश्वास है रब्देनाद मनन उसने कीता है जेड़ा ए वेखे के दो पुर सब्सक्राइब साथए दो परिवार की संकीरंता है, समाजी की संकीरंता है, वो सरब पाहत, संकीरंता धूर करना है महराजी वराइड लक्ष है, शरी गुरु गंडसाव दा एजडरा कोर्स है अधि वे जिर्टयां चीज़ यां पढ़ाईयां जानियाने उन्हें धा मुख मुद्दा वे इनसानियत เियां साजें समस्याओां केडियां ने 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 इनसान वे साजें भीमार्यां केडियां ने असी जड़ियां चीज़ां ते लड़ियां के नहीं मेरा पहरावाय हो जाया ते मुसल्मान जाय हो जाय क्यों हिंदू इस तरह क्यों कर दया यह पूजा इस तरह क्यों कर दया मैं ते कीरतन कर दया यह क्यों नहीं कर दया योडि मर्जी है जिस तरह चाहे वो करे उसने भी राबनू खोष न गरना है मेरा भी राबनू खोष करना है यतने बाइबल कहने दिये के जदो मनोख चे पहला विवाद कदों होया कहने दे के आदम दे आदम जिनू कहने है एक प्रहा खेती करदा सी उसने प्रमात्मानों अनाज पेट कीता है रोटियां होर पजार से बना के जिन्हों सी वैशनम पोजन कहने हैं प्रमात्मान चड़ाया दूजा प्रहा पे डंबक्रियां पालदा सी उसने पेड कट्टी ते मास चड़ा दिता प्रमात्मानों मास चंगा लग गया उससे ज्यादा किरपा होगी दूजे प्राहनों गुसा आया रब एदेते क्यों खुश है उसने उदा कतल कर दिता बाइबल कहन दिये इनसानियत वेच विकार इत्थों जनम लेएन पहला विकार तक है फस्ट सेन ते उसी रावदे हुकम दी अवगया जरी स्वर्ग विच जो वर्जित फल सी एडम ने खादा इवदे कहनते ते ओ तर्ती ते सुट्या गया जेड़ी सिख आइडियालोजी है उदे विच इनसान तर्ती ते सुट्या नहीं गया ना ही योगियां दी आइडियालोजी वांग जनम एक फटकार जान लानत है रब वाली भी जनम दे तसन परमात्मा ने बड़ी किर्पा करके जीवनों इस तर्ती ते बड़े साधना नाल संपन करके उसने तर्ती ते पेजिया किस करके पेजिया के तर्मदा परसार करके ए तर्ती जड़ी है यह इनुई सुर्ग बना देगा अगले होरकेशे स्वर्ग दी ते कलपना ही नहीं इस तर्थी नों स्वर्ग बना लिए ये तर्म सी गुरु साब महराज सचे पात्षा शीरी हजूरता तो काइन ते हाब बाइबल कहन दी है के इस तर्थी उते मनुख दा पहला पाप सी जिस तो अगे सारे पाप दा परसार होया ये परसार इन हो गया के रब ने सुचिया के ते बना के कोई जमें गलती होगी हुँ दी है उसने एक वरी जल पर लै ले आंदी ते सारा कोजी नश्ट करता अभी हुँ नमे से तो बना माँगा जेड़ा कदे कदेशी भी पाई गुर्णातियां वारा ने होर भी जेड़े सिख गरंथ ने उनना चलिकिया अभी गुर्णान सब आये ते तर्म दा एक कोई पैर रह गया तर्म उठ गया ते जदों सी सोच दियां के तर्म उठ दा है ते तर्ती डामाडोल हो जन दिये तर्ती ते डामाडोल की होएगी ये थे जीवन है मनुखता ओ डामाडोल हो जन दिये अस्सिर्ता आ जन दिये अस्सिर्ता दा मतलब विनाश तर्मदार ओल की है सत्थिर्ता रखना ताके मनुखता ते होर जीव विनाश वाले पासे न जान साधी पर विर्ती जड़ी है ओ की है अस्थिर्ता वाली है तर्मदा टुटके से अस्थिर्ता वाले पासे जान दिया उस अस्थिर्ता दे कार्ण अगली चीज सामने आउनी है वो फिर विनाश आउना है क्योंकि जे मैं किसे नू लुटांगा ते कल नू मैंनू लुटेगा मैं दुकान ते वैठ के बड़े आराम ना लुटा रहा ते कोई आया मेरा सिद्ध गला का टके खो के सब कुछ लह जावेगा जे मेरे को जमा कीता कोजी हो वही ना लुटा तो लुट किये मैं लुटन कोई आवे गई नि मैं भी सेफ मेरा कार भी सेफ मेरे बच्चे भी सेफ ते जे किसे नो पताया के नहीं यह दुकान ते बड़ी कमाई कर दे मौका तार के कोई चार गुंडे जेड़े ने वो मेरे को लुटना आ सकते ने वो गुंडे ना आये ते कटो कट जिडे बच्चे ने आपने पैदा कीते हुए वो मेरे यजे सकाया कम कर दी होएगी थोड़ा जावेखन के कमजोर हो गया ते सब कुछ खोलें गया थो के लिया पैदर करते मैंनू पश्तावा रहेगा के पाप पाप करके संचित भी कीता हुन कुछ पास नहीं है तर्मने ए इससे खाना है अपनी मर्यादा बिच रहे शुब अमल वाली जड़ी पौड़ी है ए चरदा जा तांके कदे तैनू खत्रा किसे तो ना हुए ते तू खत्रा किसे वास्ते ना बने एक पंथ दूजे वास्ते खत्रा ना बने ते दूजा पंथ जड़ा है ओ तीजे वल पैड़ी नजरनाल ना देखे तर्मने ए सिखाना है जे सानू तर्म ए सिखांदा है कि दूजी काउम देनार साड़ा वैर है विरूद है तां फिर इस समझ लेना कि साड़े को तर्मदी शुदता नहीं है तर्मने ते ए सिखाया सी ना को बैरी ना हे बिगाना सगल संग हम को बने आई बिसर गई सब तात पराई ये तर्मदा मार गए है ते साड़े अंदर जड़ी तार में कि संकीर्णता है ये दो चीज़ा इना इस नों में समझ लेना है नियाय वास ए सत्थिर्टा वास ए जनु कदे शाष्तर भी चुकने पेंदेने महापुर्खा मी चुकिने थी अज़रत महमाद साथ भी चुक्के साहिव श्री गुरु गोबिन सिंगिवास है वो स्थिर्ता बहाल करन वासे हन जे उन्ना वेचे रता परवी खोट है ते फिर वो स्थिर्ता दा कारन बन जन देने तर्म वासे चली जड़ी तेग है वो मनुखता दे पले हेता है जे वो कौमियत दे पले लिवी होवेता हूं गलत है जे सिर्फ कौमियत दे पर सारवा से है फिर वो और्म दे भी तलवार है ते जे वो जुल्म दे नाशवा से है ते फिर वो साहिव श्रीगुरु गोविन से माराजी दी बक्षिश कीती होई किरपान है तो तर्म वो चीज है जिसने जीवन टिकाया है जीवते अजीव टिकाये ने तर्म ओ है जिसने ब्रहमंद टिकाये होई ने टिकायों ही तर्म है मैं इसनुह हो रुषिदी एक स्टेटमेंट टिकायों ही तर्म है जेड़ा सथिर्ता दा element है जिदे करके सारे ग्रह कोक रोडी चलतना अंत लिखे न बानिच पता नहीं कितनी गती नाले चली जा रहे ने पर एक दुझे न टक्रांदेद नहीं है अपना तुरात नहीं छट दे ना तर्म नहीं छट दे इनना दा तुराकी है तरम बय नहीं तौला बय नहीं तरम है जिसने हर चीज नू तुरी ते रखे है तुरी केड़ी है न दिवाई ग्रूण जेड зр उन्दर और है जो भी तुर आए नहीं ते तोर आंदर रचना दे लित्ध आँँ प्रमात इनुन नहीं ते चुल करेंदी है परमात आठोब घ्ली ओ अईयृ नहीं होन दिता, खिंडर नहीं दिता, तदों तक ए ट्यून ने उस सतर मंदे वेच, ते जूए परविर्तिया जेडिया ने, लोब लाल्च दा शिकार हुन दिया ने, साधी ट्यूनिंग गडबड हो जन दिये, जिदे नाल फिर की हुन दा है, कि अस्षिर्ता आउनी बिल ल ए तर्म, ए सिखाएगा कि जे तू लुट्खसुट जारी रखी, ता ए समझ लाया कि ए माल तेरे तो में किसे खो लेना है, समाना शाहर बहुत बड़ा सी, साधान दा बहुत बड़ा गड़ सी, मेरा पिन समाने दे बहुत नेड़े है, 6 किलोमेटर दे है, तो मैं खंडरात वो सारे देखे सन, होन नहीं कुई रह गया, किले टठे होई देखे सन, जेड़े बाबा बंदा से बहादर दे टाइम ते सिखाने ताहे सन, क्या जंदा सी के इकी रूलर रहन दे सन, जिना नू पालकी वेच चलनदा अधिकार सी, इस शेर देविच, इकी पालकी या निकल बंदा से बहादर दे नाल, ओ हजारा लोग की कठे हो गया, जिना नू सदिया तो लुटे आ गया सी, सेना कोई नी सियो देखोल, सिख सिदक ना लड़न वाले ते थोड़े जाये, संज़़े ता रमभा से लड़ रहे सी, इतना लुटे रहा आ गया, क्यों आ गया, क्यों क बड़ा तन माल इन रूलर्स ने अपनिया हवेलियां चकठा कीता हुए लुट ने, लुट मार होई, दस जार बंदा मारया गया, किस कार्ण मारे गया, इस जार कार्ण कणी विगुत्ती, इन जार कणी खुआई, पापाबाद जो होए नाही, मुया साथ ने जाई, अतरम बाले पासे लग के, लुट लुट के माल हवेलियां पर या सन, ते फिर ओ लोग जड़े सदियां तो लुटे जा रहे सन, उन्हा दिया निगाहा मी लगियां सी, कैसी ये माल खोड़ा है, इस तरह अस्षिर्ता, इस तरह कतलोगार्थ, हर हाल वर्त दी है, जदो मनुख दि स्वार्थ विच पै के अपने दूजे प्रावा दे अधिकारां दा हनन करदा है, दिखो ना के, एक अनारी सदा जती दा विधाने से करके बढ़ें, दस्तस व्या कोई ना कर ला है, एक तरम बढ़ गया, जए कोई दस्तस व्या करदा जाएगा, ता अल्टिमेटली किते न किते फिर रिवोल्ट होएगी, जड़े रह जानगे, वो को माराई करम करनगे ना, चंगा नहीं करनगे, वाईगरु जी ने एक बैलेंस रख्या है, इस्त्री पुर्षदी पापूलेशन लग पाग बराबर रख्या है, हलात आंदे ने, किसे हलात वेच इस्त्रीयां दी स जड़ों एक बंदा पन्या पन्या व्या कर लागा, ते ओ संतुलर्ण खतम हो जागा, क्यूंकि जड़े रह जानगे, ओ फिर फिर कुछ ना, कुछ मारा करम करनगे, फिर उनू मारा करम क्या जाएगा, परतु सिं मारे कर्म कों सी, कारन ओ सी, जिसने 10 इस्त्रिया ना लिया जब वि इस तरियान व्याकरलेया, वो और कारण जगिनेते सी, तर्म सादे तौर अंदर है, जिमें नाम अंदर है, जिमें भाइगरू अंदर है, यह तरहं तर्म अंदर है. परंफकी है कि आसी आपने मनदी मत्त पिछ्योस तर्म तरमणू इग्नोर करदें," यहां उन्ज नुपता है कि तरम मेरे बासे ए है तो ए नहीं, ए मेरे, ए मेरे यह सिमावाने हर बंदे नुपता है, परंटु ओ आपना अंदर दा जड़ा अध्यातम बाद है, ओनों दबा के आपने माननों हावी करके दूजे दा हाक जड़ा है, ओ मारता है, तरम क्योंके अ नुप असी तरम कहने हा, जिसनों, ओदी तेसी रोजी कहने कोई लोड नहीं है, कला मार्क्स नहीं कह गया, मार्क्स ने पुजारी दी लुट वेखी, तरम दे नाम ते हूंते फसाद वेखे, तरम दे नाम ते लोकां दा शोचन वेखिया, तो उसने कह तब दी तरमी इस करके तर्मनू मनना ही नहीं चाहिए था आज भी बैठे हैसी कई जा नहीं कई ऐसे कौम दे आगू जड़े ने वो ब्यान देने हैसी कहने है इकड़ तर्वे मैंनी वन्दा है नू सदार हरिंदर पाल सेंग जड़ों आये फिर दस्ते निबिया कौम ने कीता है ये ठीक नहीं ये दिना सहमती नहीं बन नहीं सकती सहमती सारे अंदा इस विचार जेटों थो सी कठे वक्रे बैठते ये विचार होता है कि नहीं ये तार्मिक所以呢 अतार्मिक कर्म किता है येड़ा तर्म अनुसार नहीं है इस करके साड़ा चित नहीं करता कि इनम्न्या जा रहे प्रंतु एदा मतलब एद नहीं के तर्म गैर जरूरी हो गया है विग्यान ने तरक्की कर ली है एदा मतलब एद नहीं के तर्म दी कोई लोड नी विग्यान ने जेड़ी तरक्की कीती है एदे विच मनुखदियां एम्बिशन्स होर जादा वद गियान है पहला हो दिया थोडिया ढूल भू दिया सि जदो सी छोटे होंदे हमें भू सब्सक्र आव ही खतूंग बंल nhiजती लोड आखे कंअ इस लिख्षी रजाइन साथ नहीं सब्सक्राइडए में अरक शर ट्रॉल बोल काyt नहीं गे हैं is दिया बने आखेане होन बजार दे विच हर चीज इतनी सजा के रखिये के बंदे द मन लल चूंदा है के मैं यह भी लेले माँ उस से नालकी होया है टेंप्टेशन वद गीएन है जे टेंप्टेशन वद गीएन है तो एद मतलब है के तरमधी लोड हो जादा होगी है कि मैं अपनी सीमा नू पहचानना कि जे बिच पैसे जेड़े मेरे हाक लाल दे हन होए ते लेलवांगा नहीं ते अपनिया टेम्टेशन जेड़े इनन दबा के रखांगा कि की लोड है कम चल दे तो बिना मी छोटे हुंद्या में सी रहन दे सी पैदल भी चल दे सी उन गड़ी कार जेड़े जरूरी है कि इस तो मी बड़ी होए तो इस करके तरमदी लोड सदीरी है और आज दे युग विच तरमदी लोड बहुत ही है पर उस तरमदी नहीं जेड़ी संकीर्णता विच कौमा आपस विच लड़न ते मरन उस तरमदी लोड है जेड़ा तरम हर इनसान दा संजा है जिते हर इनसान एक कह सके तू सबना संजा बाप हमारा उस तरमदी लोड है जिते एक या जाए एक पिता एकस के हम बारिक तू मेरा गुरहाई यह नह ते इक है उसनों कोी किसी रूप इच प्यार कर दे है को किसी रूप इच प्यार कर दे सो एग अल्ला समझेनियां पेंट गिया सदार हरिंदर पाल सिभी जिन इशारा कीता है कि वक्त हो गया है बहुत बहुत अडता नवाद वाईगर जी का खालसा वाई वॉथ समझ रहे सी के what is religion, अखीर विछ डख सब गल कर रहे सान के आज जड़ी यूग है, temptation दै, corporate आगे ने पूरी दुनिया तो, विकास दी दुनिया बन चुकी है, पर आज दे बच्चे नोजवान अपनी तरक्की विच अपने विकास विच धरम नो रोड़ा समझ दे रहे, समझन दी गाला है और समझान दी गाला है, वड़ी गाला है पहले सी आप समझिये, फिर अपने बच्चे नोँ, अपनी पनीरी नोँ समझाईए, दरसल जड़ा मनुख है, एक समाजक जीव है, और समाज बना के समाज वेची रहना पसंद करदा है, और समाज तां रह सकता है जे समुची बलाई लई कुछ काइदे होन कुछ कनून होन और काइदे, कनून, नियम तां ही काइम हो सकते हैं जे कोई राज काइम होए कोई प्लिटिकल सिस्टम बन जाए और इना निमा थे ना काईदें थे थे कनूना थे जड़ा चल के लो कानू चला सकके और राज और जे किसे नियम थे पिछे कोई डर होएगा ताँ कोई ताकत होएगी ताँ ही और शायद नियम थे कनून लागू हो सकते ने और वो मनने आ जानता है ताई राज या कनून जिड़ा है इनसान दे बारा हमलाण नुटाँ कार सकता है जिए कोई चोरी करे चकारी करे कोई कतलो गारत करे तज़ा प्लिटिकल सिस्टम है ओग और काइद इनसार चलेगा पर जड़िया इनसान दिया अंदर लिया बुराईया ने काम करोज लो मोहंकार एक किसे काइदे कनून तक तद तक नहीं आ सक दिया जद तक इदे विच आके मनुख कोई फिजिकली अपराद ना करे तो ए जड़े पांज काम करोज लो मोहंकार ने इसनू काइम करन लेई या इसनू ठीक करन लेई किसे दा भी डर चाहिए और ओ डर जड़ा है और राबदा डर या और धरम तो उपजया जानता है तो गुरुगरंद सहीब जड़ा है इस दा जड़ा धरम है पहली गाल जाई डाक्र साब ने शुरू ची कहीं सी के इट बिलोंग्स टू होल होमेनिटी असी वी आर दा कस्टोडियन पर असी मालक नहीं है असी परगट कार सक देयां ओ है इसनू समझना इसनू अपयोग करना इसनू जीना येस मैं जड़ू कह रहे हैं जीना ते गुरु गुरुबानी देयनू सार या गुरुगन सहीब देशाब ना जड़ू लिव करोगे उद्वे धरम कह सेंगे धरम दा जड़ा असली लक्ष है ओ है मनुख विच्छो मनुख तानू जगाना ताई धरम जड़ा है उसनू कार सक देयां एक एन देन ना के बुद्धिजम दे विच लाइन है अप दीपो भवो अपने दीवे आप बनो हो कहनदा है के ए लैंप ड़ूज नट स्पीक बट इट इंट इंट्रोडूज इ तो कहनदेना के जे पाणी डिसिप्लाड इइंट ऊए तो जिथा चिंद्गी है जे अनडिसिप्लांट हो जाए तो फिर बभाया आए आग डिसिप्लाट इपे बर्बादी उया पूरा बर्बाद कार देगी स्ödवा कार देगी तो मैननू एक लाइन देविच दरम दीपर अच्छा जिरी मैंनू बड़ी वदिया लगी, वो कहन दै कि दूसरे यां दे कीते गुणा दे विच अपना कसूर लबना धरम है, इसनू समझना कि दूसरे यां दे कीते गुणा विच किदरे मेरे करके तनी ओ गुणा काय सक्या, जिए ए तुसी महसूस करोगे, तो ओ धरम ह तो आज दा ये लेक्चर से चाया कि जड़ा गुरु गरंद सहब दा धरम है, ओ पंजाम एंटवी डाक्ट साहब ने सानू दसे है, काश असी इसनू समझिये और अपने बच्चेया नू और नो जवानना नू इस समझाईये, तांकि पता लगे कि रिलिजन की है